हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम TBS Apache RR310 के जो New Avenger Edition लौंच हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे जैसा कि आप लोको भी पता है अभी TBS अपने पोर्फोलियो पे काफी एक्टिव है अभी हाल ही में TBS ने अपने एंटोर के स्कूटर में Marvel Avenger Avatar में New Graphics को लौंच किया है जिसका नाम Super Squad Edition रखा गया है TBS को पता नहीं कहां से अभी ऐसा आइडिया मिला है कि वो एक के बाद एक Hollywood के सूपर मूवी वाले हीरो के ग्राफिक्स अपने बाइक में ला रही है TBS ने अपने अपाची RR310 में Avenger मूवी के सूपर हीरो के ग्राफिक्स अपने RR310 में दिया है तीन न्यू ग्राफिक्स अपने RR310 में दिया है फर्स्ट है Iron Man, सेकेंड थोर एंड थर्ड हल्क तो अभी आपको आपके स्क्रीन पे तीन न्यू ग्राफिक्स वाले RR310 दिखाई दे रहे होंगे तो इसके जो पहले दो कलर आते थे वो अभी भी अबलेबर रहेंगे वो अभी भी रनिंग में रहेंगे, continue रहेंगे और उसके साथी साथ आपको ये तीन न्यू एवेंजर एडिशन वाले कलर कॉम्बिनेशन भी दिखाई देगा मतलब अब आपको अपाची RR310 में पाँच कलर कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है जिसमें तीन होगा एवेंजर एडिशन का और बाकी जो इनके जो स्टोक के आते थे ब्रेक एंड, ब्लेक एंड ग्रे वाला कॉम्बिनेशन और रेड वाला वो ये एव लेबल रहेगा तो ये पाँच कलर कॉम्बिनेशन में अब आपको RR310 दिखाई देने वाला है और बात करें अगर ये तीनों जो एवेंजर एडिशन लॉंच हुए है इसके ग्राफिक्स का इस बाइक का क्या प्राइस पढ़ने वाला है और उसी टाइम इसका प्राइजिंग में अनॉंस्मेंट कर दिया जागा और ये सोरूम में भी अबलेबल हो जाएगा और इसको लेने के लिए आपको सबसे पहले ओनलाइन बुकिंग करना होगा आप टीवियस का आज टीवियस ने एक एप निकाला उस पर भी जाके आप बुक कर सकते हैं अभी उस एप पर ये अपडेट नहीं आया इस बाइक को लेकर तो इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता होपुली एक से दो हपता आपको वेट करना पड़ जाएगा तो बाकी सारा जो इसके बाइक रिलिटेड डिटेल से वह आ जाएगे अभी फिलाल इसका कलर्स कोंबिनेशन का ही अपडेट मिला है प्राइजिंग और इसका जो डिलिवरी है उस पे कोई अपडेट नहीं मिला है पर जहां तक उमीद ये लगा जा रहा है ये जनवरी 2021 से सारा चीज़ इसका एबलेबल हो जाएगा तो आप भी अगर RR310 के फैन है और Avenger Edition के भी फैन है तो अगर आप इस बाइक को लेना चाहते हैं तो आप कुछ दिन वेट कर लिजे वेट करने के बाद आपको नहीं साल में 2021 में जनवरी में आप इस बाइक को ले सकते हैं आपकी 5000 तक एक्स्टा लग सकता है जो ये निव थीम वाला ग्राफिक्स आपको RR310 में देखने को मिलने वाला है तो आप लोगों को इन तीनो ग्राफिक्स में से कौन सा ग्राफिक्स बेस्ट लगा कौन सा अच्छा लगा है आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा और personally मुझे जो grey वाला जो Thor का है वो वाला मुझे काफी best लगा काफी अच्छा लगा है बाकी तीनों जो graphics launch हुए तीनों का अलग अलग ही सब में अलग मजा है बाकी personally मैंने बताया था कि grey वाला Thor वाला ही मुझे best लगा है बाकी यह अभी वीडियो में आपको समझ में ना है बट आप जब सामने से देखेंगे तब आपको इसका जो original quality है वो पता चल जाएगा और changing को लेकर बात करें कि graphics के लावा और क्या change हुआ है तो मैं आप लोगों बता दूँ इसमें सिफ graphics ही change किया गया है और इसमें आपको किसी भी तरह का कोई भी टाइब का कोई चेंज देखने को नहीं मिलने वाला है सिफ इसका graphics को ही change किया गया है जो Avenger Edition में launch किया गया और इस screen पाप अभी जो photos देख रहे हैं हमें Ruslan website ने share किया है अगर आप अधिक जनकारी पाना चाहते इस bike से related कोई भी inquiry तो आप इनके website पे जाके check out कर सकते हैं या आप इनके YouTube चैनल पे भी देख सकते हैं तो ये था Apache RR310 का एक छोटा से वीडियो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगाओ तो मेरे चैनल को सस्क्राइब कर दीजेगा और बेल आइकन को भी साथ में प्रेस कर दीजेगा तो चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए Ride With Bike